पेशाब करते समय यदि आपको भी एक लक्षण दिखाई दे रहा है तो इसको भूल कर भी इग्नोर करने की गलती ना करें। यदि आप इसको इग्नोर करोगे तो ये फर्दर आपके किडनी में इन्फेक्शन या फिर किडनी को बर्बाद कर सकता है। तो कौन सा है वो लक्षण और इसका साथ ही साथ क्या घरेलू उपाय है जो कि आपकी किचन में या फिर आप साधारण तरीके से आयुर्वेदिक की दुकान से लाकर और केवल तीन दिन उपयोग कर कर, जैसे मैं बताऊंगा, आप इस समस्या से हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। तो ये लक्षण है आपको पेशाब का रुक रुक कर आना। पेशाब यदि आपको रुक रुक कर आता है तो आप ये दर्शाता है कि आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है, किडनी में इन्फेक्शन हो सकता है या फिर किडनी स्टोन भी हो सकता है और फर्दर किडनी से स्टोन निकलकर आपके यूरेथ्रा में फंसा हुआ भी हो सकता है। तो इसके अलावा और भी बहुत सारे कारण इसके हो सकते हैं, लेकिन ये तीन चार कारण मुख्य हैं और फर्दर ये आपकी किडनी को बहुत बुरी तरीके से प्रभावित कर सकता है। तो इससे बचें कैसे? इससे बचने के लिए आपके घर में यदि नहीं है, वैसे तो आपको खेत में भी मिल सकता है, खेत में जाने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप शहर में रहते हो तो आपको आयुर्वेदिक की दुकान पर आराम से मिल जाएगा। जो आप ये देख रहे हो मेरे हाथ में, ये इस कटोरी में है छोटा गोखरू। देखिए करीब से आपको दिखा देता हूँ, साफ यदि दिख रहा है, छोटा गोखरू इसको बोलते हैं। चम्मच से इसलिए होल्ड किया हुआ मैंने क्योंकि इसके अंदर होते हैं बहुत तेज कांटे, जिससे कि कांटे हाथ में ना लग जाएं। छोटा गोखरू आपको ये बाजार में आराम से मिल जाएगा। इसको आयुर्वेदिक की दुकान से आपको लेकर आना है। यदि इसका Powder आपको बिल्कुल शुद्ध साफ मिल जाता है तो Powder भी ला सकते हैं यदि गोखरू ना मिले, नहीं तो आपको छोटे गोखरू दुकान से घर पर लेकर आने हैं और केवल दो ग्राम छोटे गोखरू आपको लेने हैं। रोज प्रत्येक दिन शाम को, रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में दो ग्राम गोखरू को भिगोकर रख देना है। भिगोने से पहले थोड़ा सा इनको जो है इमाम दस्ते में आपको क्रश कर लेना है, थोड़ा थोड़ा कूट लेना है, जिससे कि इनका अच्छे से जो है पल्प निकलेगा, यानी कि जो भी क्वालिटीज़ होंगी वो पानी के अंदर आ जाएंगी। रात भर जब आप इनको सोख करके पानी में रखोगे तो रात को सोख करके एक गिलास पानी में रख दिया, सुबह उस पानी को, कहाड़े को गोखरू सहित ऐसे ही उबालना है जब तक आधा ना रह जाए। जब आधा रह जाए उसको आपको पी लेना है सुबह खाली पेट। ऐसा लगातार आपको तीन दिन तक करना है। दो ग्राम गोखरू रात को भिगोकर रखना है, सुबह को आधा रहने तक उबालना है, छानने के बाद इसको ठंडा करके पी लेना है। ऐसा तीन दिन तक करोगे आपको जो ये रुक रुक कर पेशाब आने की समस्या है बहुत हद तक आपकी ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यदि किडनी में इन्फेक्शन होने का खतरा फर्दर होने वाला था तो उससे भी आप बचोगे। यदि डिहाइड्रेशन की समस्या है तो इसी के साथ साथ आपको पानी की मात्रा बढ़ा देनी है। पानी की मात्रा तो यदि आपको पेशाब में कुछ भी गड़बड़ी लगे तभी आपको पानी की मात्रा जो है बढ़ा देनी है। और इसी के साथ साथ आपको नियमित योगा करना है, ताज़े फल खाने हैं, सब्जियां ज़्यादा खानी हैं, बाहर का खाना नहीं खाना है, तला भुना नहीं खाना है, मिर्च का प्रयोग कम करें और लाल मिर्च से तो खासकर दूरी बनाए रखें। तो ये सब नियम और ये तरीका और ये खाना पीना इस तरीके से आपको परिवर्तित करने के बाद ये समस्या आपकी दूर हो जाएगी। और किडनी स्टोन, किडनी में यदि पथरी होती है ना, तो ये गोखरू का काढ़ा आपकी किडनी की पथरी में भी आपको मदद करेगा। पथरी यदि इनिशियल स्टेज में है तब उसको भी खत्म करने में आपको सहायता करेगा। तो जानकारी यदि अच्छी लगी है तो बाकी लोगों के साथ भी आप शेयर अवश्य कीजिए। Thank you so much.